अश्लाव अलेकुम नमस्कार सस्रियकाल मैं हूँ अरिसद भी शुरू और आप देख रहे हैं मेवात आज दक आईए दोस्तों आपकी जानकार के लिए बता दें फिलहाल मेरी मौजूदगी खल्लू का गाउ में हैं और इस गाउ में देशी हकीम डॉक्टर एमडी अब्बा के दवा खाना के सामने हमारी मौजूदगी है दोस्तों आज डॉक्टर एमडी अब्बास का एंटरू करने के लिए हम पहुचे हैं क्योंकि इन्होंने कुछ नई दवाओं का रिशर्च किया है आएगा डॉक्टर एमडी अब्बास से आपको रूब्रू कराते हैं दोस्तों इस सुक्त मेरे साथ इस कड़ी में जुड़ चुके हैं देशी हकीम डॉक्टर एमडी अब्बास खान इनसे जानकर जुटाने की कौशिश करें कि इन्होंने कौन सी नई दवा का रिशर्च किया है और क्या उससे लोगों को बीमार लोगों को फाइदा है डॉक् आप बता रहे कि एक नई दवा का रिशर्च आपने किया है नहीं दवा का रिशर्च किया हमने जैसे कि आजकल हमारे मेवात में नसरे का बहुत बड़ा वो चला है जिए इसकी जो आई वेतिक दवा को जी हमने पेचर्स हो पूमे बांज हो दारों किसी बिल्कुल ठीक हो जाता है जिक डेड़ महने का को थो ता हमने लए नहीं दवा को चरिए जिसमें भी एक नहीं ह्जारों मरीज बिल्कुल ठीक हो जाते हैं कोई साइट पैक ना आइवेर की दवा है कोई साइट जिक इसके अलावा और दूसरा हमारा काम बवासी को बवासी खुनी हो बादी ह बवासी जो की एक देशी हकीम है इनके मुताबिके बता रहे हैं कि लगबग 25-30 सालों से ये देशी जड़ी भूटियों द्वारा लोगों को दवा देते हैं और लाइलाज बीमारी को फीक करने में सक्षम माने जाते हैं ऐसे हम दोस्तों यदि आप आना चाहते हैं इनके दवा खाने पर ये खलू का गाव में डॉक्टर अमडी अबवास का दवा खाना है और इस दवा खाने पर जब आप आएंगे तो ये दो सक्स आपको मिलेंगे यह यहांके senior doctor है. Dr. MD Abbas, इनकी junior doctor है. Dr. Zubair Ahramonji. Senior doctor जब नहीं रहते हैं किसीyearbos कहीं चला जाता है. इनकी गैर मौजूदगी में Dr. Zubair Ahramonji आपको मिलेंगे, इनसे आप दवा लिसकते हैं और कोई भी जानकारी जुटा सकते हैं. अब ले ले ले, पूरे ले. कोई सब्सक्राइब कर बता देगर चालू है कि ना आख अ अ अ अ कि दोस्तों सबसे पहले हमारी खबर देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए मिवात आज तक चैनल को और शाथ में दबाईए बैल आइकल घंदे